तो है लेजेंस कैसे हो आप सभी तो यार आपको पता चली गया हुआ कि ये वालों ने हमारी जो सोफ लौच की डेट है वो एक बार फिट से डिले कर दिया है और उन्होंने एक बार फिट से साबित कर दिया कि वो किसी गेम को कितना लेट तक अटका सकते हैं कि पर्च तो सुबर पांच में जब गेम ड्रोफ होने वाले थी उसी टाइम एक ट्वीट करती है जिसमें वो बताता है कि अभी जो करन्ट सिच्वेशन है मतलब रश्या और युक्रियन के वी जो वार चल दी है उस उन कारणों की वैसे सोफ लोच की जो डेट है वो थोड़ आगे बढ़ा दिया है तो यहां में रिस्पॉन के डिसिजन की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और यह वालों को थोड़ा और सपोर्ट दिखाना चाहिए क्योंकि इस बार उन्होंना हमें सोफ लॉंच की एक एक जाइक देट बता दिया है जो कि है साथ मार्च इससे कम्यूट इसे जिनका वीडियो बनाना का मन नहीं है और ऐसे लोग अपनी बिमारी या खाला की शादी के बाने बना रहे हैं तो घ्राइस हमें सोफ लॉंच की डेट तो पदा चली चुकिए लेकिन टाइमिंग का क्या मतलब सोफ लॉंच इंडिया में कितने बज़े और किस देट को लॉंच होने वाला है तो मैं आपको पहले यह किलियर कर देता हूँ कि जो डेट बताई है मतलब 7 मार्च वो अमेरिकन टाइम जोन के हिसाफ से बताई है मतलब जो गेम है वो अमेरिकन टाइम जोन वाली कंट्री में 7 मार्च को सुबह 4 या 4-7 के बीच में ड्रोप हो सकती ह अगर हम इसे इंडियान स्टेंडर टाइम के एकोर्डिंग काल्कुलेट करें तो गेम हमें इंडिया में 7 मार्च की रात या फिर 8 मार्च की सुबह 5-6 के बीच में देखने को मिल सकती है इंडियान स्टेंडर टाइम अमेरिकन टाइम जोन से 12-13 गंटे आगे चलता है इसे आप 7 मार्च की जो डेट है उससे कंफ्यों मत हो जाना क्योंकि इंडिया में जो गेम है वह 8 मार्च तक ही आएगी तो मैं उम्मीद करता हूँ गेम के सोफ्ट लाउंच के लेकि जो आपके मन में थोड़ी बहुत कंफ्यों होगी वो दूर होगी और हम बात कर लेता है आपके में सोफ्ट वांच में मिलने वाले रैंक रिवोड्स और डेली लोगिन रिवोड्स के लिए काफी अच्छ होने वाला है जिसमें पहले दिन तो आपको कुछ कोईन देखने हो मिलेंगे लेकिन दूस्ते दिन आपको रेविदेंट करें मिलने वाला है इसके बात 3-7 जाद दिन के बीच लोगिन करने पर आपको ज्यादा कुछ है बस खाली XP कार्ज और कुछ कोईन सी देखने हो मिलेंगे लेकिन आठवे दिन आपको मिलने वाले है रैविदेंट की एक एपिक स्कीन जिसे मुझे लगता है काफी फ्ली टू प्लेयर्स यूज करने वाले है अब हम बात करने ते अपने रैंक रिवोट्स के बारे में जिसमें आपको अच्छे रिवोट्स मिलने वाले है जिसमें सबसे बोटम रैंक मतलब ब्रॉंज रैंक पर आपको मिलने वाले है एक एपिक इमोट और जैसे जैसे आप हाईयर रैंक पर जाते रहोगे आपके जो तो रिबोर्ट की रियर्टी वो बढ़ती रहेगी जैसे गोल 3 पर आपको मिलने वाला एक लिजन्डरी अफतार मतलब इसे आप अपनी इन-गेम डीपी या पीएफी पर लगा सकते हो और प्लेटियम रैंक पे आपको बैंडर की कुछी स्कीन देखने को मिल सकते हैं जो मिल सकते हैं अब बात कर लेते हैं उस रैंक के बारे में इस पर तो 5,000 प्लेयर्स ही पहुचने वाले हैं मतलब प्रेडेटर रैंक जिसमें आपको लेजन्डी रेटी वाली गंस्किन अफतार फ्रेम देखने मों मिलने वाला है तो यार आप मेंसे कौन-कौन लोग प्रेड झाल